हे अलो गाईज, वेलकम तो और यूटुब चैनल सुपर चेलेंजर, तो आगे हैं एक नई ट्यूटरियल वीडियो के साथ जिसमें लोग जानने वाले हैं इन हीलर के वारे में, जिसे आप सेकेंड लेंग्वेज में रनिंग मेट किट भी बहुत सकते हो, यह कहां पाया है ज जाएंगी इन हीलर आपको occupied रेंग मैच के किसी भी मेट में कहीं भी पड़ा हुआ मिल सकता है इस तरह से मैं आपको दिकाएता हो, मैंने जैसे ही यहांप गया आप देख सब्सक्रिक भी पड़ा हुआ है आप इसे पिक कर लो आस्वसे अब इसका यूज किया सकता है इसको मैं बतायता हूँ लेकिन उससे पहले आपको एक बात समझना होगा कि जब आप damage हेते हो तो आपका health कम हो जाता है उस समय आप medkit का use करते हो health को gain करने के लिए उसके बाद आप fight लेते हो लेकिन आपके पास कभी कभी time नहीं होता कि आप medkit का use कर सको उस समय इनहीलर यूज आता है या कभी आप open में fight ले रहे हो या जो ने फस गए हो और आपका health तेजी से जा रहा है और आप medkit यूज नहीं कर सकते हैं तो उस समय भी आप दोड़ते हुए inhaler का use कर सकते हो medkit के रूप में यूज करने के लिए दोड़ते हुए medkit वाले option पर क्लिक करो आप यूज हो जाएगा असानी से यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो मेरा damage health थोड़ा बहुत damage था वो तो fulfill कर ही दिया उसके साथ साथ कुछ extra EP भी दिया मेरे को तो अब completion होयता है medkit और inhaler में यह कौन बहतर है तो अगर आप मेरे से पुछोगे तो मैं CDC बोलूँगा inhaler बहुत ज़्यादा फायदे मन्दे medkit से क्योंकि medkit सिर्फ HP आपका complete करता है जबकि inhaler आपके पास है तो यह तो HP देगा ही देगा अगर आपका health कम है तो उसके साथ साथी यह आपको extra EP भी देता है जो बहुत संदार होयता है अगर आपके पास inhaler का stock ज़्यादा है तो आप अलोग से भी compare कर सकते हो इसका अलोग capability होती है कि 50 HP आपको कुछ समय बात देता है लेकिन अगर आपके पास inhaler है तो बीना समय लिए आपको हर बार 50 HP 50 HP करके देता रहेगा that's all about inhaler thanks for watching this video goodbye